डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये क्लास टू का हिंदी बुक है और ये चैप्टर है सिक्स। चैप्टर का नाम है बाग लगाएँ। तो इसमें बतलाया गया है कि जैसे आप जहाँ पे घर बनाते हैं, आपका घर जहाँ होता है वहाँ आसपास में आपको पेड़ पौधे लगाने चाहिए समय समय पर। तो उन पेड़ पौधों से हमें कई सारी चीज़ें प्राप्त होता है, तो उसी से संबंधित यह पोएम दिया हुआ है। आइए हम लोग इसको पढ़ कर देखते हैं। घर के पीछे बाग लगाएं, पंछी पंख पसारे आएं, क्यारी क्यारी हरियाली हो, फूलों से खिलती डाली हो। तो वही बतला रहा है कि घर के पीछे या अगल बगल में जो है एक बगीचा लगाना चाहिए जहाँ पे कई सारे पौधे हों, कुछ फल वाले पौधे हों, कुछ फूल वाले पौधे हों। बगीचे में कई तरह के जब पेड़ पौधे होंगे तो वहाँ पे अनेक प्रकार के पंछी आएंगे, रंग बिरंगे पंछी देख रहे हैं यहाँ पे गौरैया है, मैना रहता है और बहुत सारे पंछियाँ होते हैं। क्यारी क्यारी हरियाली हो तो वहाँ पे जो हम लोग लगाते हैं पौधे, छोटे छोटे पौधे जो होते हैं, एक क्यारी बनाकर लगाते हैं, उसमें हरियाली छा जाती है और हमें देखने में अच्छा लगता है। कई तरह के फूल उगते हैं उसमें, कई प्रकार के उन क्यारियों में फूल उगते हैं जो रंग बिरंगे होते हैं, देखने में काफ़ी मनमोहक लगता है। यहाँ पे आगे दृश्य दिया हुआ है, बेला जूही गेंद लगाएं, हर सिंगार गुलाब उगाएं, बहे प्यार खुशबू के साथ, बच्चे झूमे तितली के साथ। यहाँ पे ये सब नाम दिया हुआ है, बेला, जूही, गेंद, तो ये सब फूलों के नाम हैं। अलग अलग प्रकार के फूल होते हैं। यहाँ पे ये दिखाया गया है, यहाँ पे क्यारी लगा हुआ है, इस तरह से फूलों की क्यारी बना हुआ है और कई सारे फूल खिले हुए हैं। यहाँ कुछ फल वाले पेड़ भी लगे हुए हैं, यहाँ कुछ बड़े पेड़ लगे हुए हैं इस तरह से। और हर सिंगार गुलाब ये भी फूल हैं, तो कई सारे फूल हम उगा सकते हैं, उन फूलों से सुंदरता बढ़ जाती है। बहे ब्यार खुशबू के साथ, ब्यार मतलब हवा होता है, तो यहाँ पे जब हवा चलेगी इन फूलों से होते हुए तो इन फूलों का जो खुशबू रहता है वो भी साथ में लेके चलेगी और पूरा वातावरण जो है खुशबूमय हो जाएगा और सेंटेड हो जाएगा, अच्छा लगेगा। बच्चे झूमे तितली के साथ, और इतने सारे अगर पौधे आपके घर के आसपास लगे हुए हों तो कई सारे कलर कलर के तितलियाँ भी आते हैं और बच्चे तितलियों को देखकर काफ़ी खुश होते हैं, उनके पीछे भागते हैं उनको पकड़ने के लिए, तो बच्चे भी खुश हो जाते हैं। तो वहाँ पे जितने भी लोग रहते हैं सभी एक उनके मन में भी खुशी उमड़ पड़ती है। इस तरह से यहाँ पे देखिए ये दो बच्चे हैं जो तितलियों के पीछे भाग रहे हैं, उनके पंख काफ़ी रंगीन होते हैं और काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। नींबू अमरूद सबको भाएं, कदली पात पात लहराए, रिमझिम रिमझिम बादल बरसे, बगिया में नव अंकुर हरसे। यहाँ पे अगर फल के कुछ पेड़ आप लगाते हैं तो उसमें फल ज़रूर उगेंगे, जैसे कि नींबू हो गया, अमरूद हो गया, आम हो गया, इस तरह के कई सारे पेड़ होते हैं जिससे हमें फल प्राप्त होता है। कदली, कदली का मतलब होता है कि केला का अगर पेड़ लगाते हैं तो उस केला केला भी उसमें उगेगा। उसके बाद केले के पत्ते जो होते हैं काफ़ी बड़े बड़े होते हैं और लहराते रहते हैं हवा जब चलते हैं तो। और रिमझिम बादल, रिमझिम रिमझिम बादल बरसे, और जहाँ पे पेड़ पौधे ज़्यादा होते हैं तो वहाँ पे ही बारिश होने की ज़्यादा संभावना रहता है और बारिश के दिनों में रिमझिम रिमझिम करके बारिश होती है, उन पेड़ों पे काफ़ी मनमोहक सा दृश्य बन जाता है। और जब बारिश होती है तो उसमें जो बीज टूट टूट कर गिरते हैं तो उन बीजों से नए नए पौधे निकल आते हैं। इसलिए यहाँ पे कहा गया है नव अंकुर हर्षे, मतलब नए नए अंकुर निकल आते हैं, नए नए पौधे निकल आते हैं। यहाँ पे इसके आगे दिया हुआ है कोयल काली गीत सुनाए, डाल डाल वासंती छाए, गरम दोपहरी ठंडी छाया, बैठ छाँव हो शीतल काया। तो कोयल कब गाती है? बसंत के महीने में जब आमों पे मंजर लग जाता है तो उसी समय हमें कोयल की मीठी गीत सुनाई देती है। कोयल कैसे बोलती है? कुहू कुहू कर कोयल गाती है। डाल डाल वासंती छाए, तो जो पौधे, फूलों के पौधे होते हैं उनके डालियों में कई तरह के अनेक सब फूल लग जाते हैं जो कि सुंदर दिखाई देते हैं। गरम दोपहरी ठंडी छाया, बसंत ऋतु जैसे आती है उसके कुछ ही दिन बाद धूप तेज होने लगता है, मतलब दोपहर जो होता है वो काफ़ी गर्म हो जाता है। तो ऐसे समय में पेड़ों में पत्ते भी काफ़ी सारे आ जाते हैं। तो अगर हमारे घर के आसपास कोई बाग हो तो बड़े पेड़ों के काफ़ी सारे पत्ते आ जाते हैं और जिससे हमें ठंडी छाया प्राप्त होता है। तो जब गर्मी ही लगता है तो अक्सर लोग गांव में क्या करते हैं, पेड़ों के नीचे चले जाते हैं, वहाँ पे चटाई या खटिया बिछाकर सब पूरा फैमिली जो है पेड़ के नीचे बैठते हैं और छाँव का आनंद लेते हैं। बैठ छाँव हो शीतल काया, तो वहाँ पे बैठते हैं पेड़ के नीचे और ठंड प्राप्त करते हैं, शरीर उनका जो है सुख महसूस करता है। तो इस तरह से बतलाया जा रहा है कि घर जो हमारा जहाँ भी है वहाँ पे हमें एक छोटा बाग लगाना चाहिए, इससे हमें शुद्ध हवा मिलता है और कई तरह के फल फूल मिलते हैं और हमारे घर की सुंदरता भी बनी रहती है। तो यहाँ पे यह पोएम समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यहाँ पे इसका अभ्यास दिया हुआ है। वन नंबर में संयुक्त वर्ण दिया हुआ है, किस तरह से वर्ण एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। ये पंख दिया हुआ है, गेंद दिया हुआ है, इसमें अनुस्वर का मात्रा दिया हुआ है और शब्दों के अर्थ यहाँ पे जैसे ब्यार हवा होता है, अंकुर बीज में पौधों का आरंभ हुआ। क्वेश्चन नंबर थ्री इनका वाक्य में प्रयोग करें, तो इसको मैं आगे बनाकर दे दूंगा। क्वेश्चन नंबर फोर में यहाँ पे बतलाया गया उद्गम अर्थात जन्म की दृष्टि से हिंदी शब्दों के चार प्रकार होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। ये जो है आपको ग्रामर में आगे और पढ़ने के लिए फिर मिलेगा। आप यहाँ पे सिर्फ पढ़ लेंगे, आपको जितना भी समझ में आता है उतना काफ़ी है, फिर बाद में आपको इसको पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि इस पोएम का मुख्य क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में कविता को याद करने के लिए कहा गया है, तो आप अगर इस कविता को, इस पोएम को याद कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि याद होने वाला जो सिस्टम है, जब आप याद करते हैं कुछ भी तो बचपन में ही कुछ याद होता है। अगर आप बहुत बड़े हो जाते हैं उसके बाद फिर याद होने वाला नहीं है, इसीलिए अभी से ज़्यादातर पोएम को आप याद करें। सेवन नंबर में बहुवचन बनाने के लिए कहा गया है, तो मैं इसका आंसर आगे दे दूंगा। तो आइए मैं आपको आंसर बना के देता हूँ।
यह चैप्टर सिक्स का क्वेश्चन आंसर, इनका वाक्य में प्रयोग करें। हरियाली, चारों ओर हरियाली छा गई है। रिमझिम, रिमझिम बारिश हो रही है। अंकुर, बीजों में अंकुर निकल आया। गीत, गीत ने सबका मन मोह लिया। वासंती, बागों में वासंती छा गई। दोपहर, दोपहर होने वाला है। शीतल, शीतल छाया सुख देने वाला है। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। घर के पीछे बाग लगाने पर कौन आएंगे? घर के पीछे बाग लगाने पर पंछी आएंगे। वसंत आने पर किसका गीत सुनने को मिलेगा? वसंत आने पर कोयल का गीत सुनने को मिलेगा। बाग में हवा कैसी बहेगी? बाग में हवा खुशबू के साथ बहेगी। गर्मी में बाग कैसा सुख देगा? गर्मी में बाग शीतल छाया देगा। बादल के बरसने पर क्या होगा? बादल के बरसने पर बाग में नए अंकुर खिलाएंगे। और सेवन नंबर में जो बहुवचन बनाने के लिए कहा गया है, पंछी आ गया तो पंछियाँ आ गए। फूल से खिलती डाली, फूलों से खिलती डालियाँ। बच्चा झूमता है, बच्चे झूमते हैं। बादल बरस गया, बादल बरस गए। यह मेरा बाग है, ये हमारे बाग हैं। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से हेल्प मिलता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।